नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे केचुआ खाद बनाने का तरीका, बर्मिंग बेड, भिक्के पैकवाल बर्मिंग बेड प्राइवेट लिमिटेड है। यह काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बेड है। यह आईएसआई होल मार्क के साथ ही इसकी फैब्रिक है, काफ़ी बढ़िया फैब्रिक इस्तेमाल किया गया है, जो कि यूरी कोट मौसम को सहन कर सके, गर्मी, बरसात, ठंडी और लगातार पाँच से छः साल तक इस्तेमाल कर सकें। साथ में इसमें छः जाली दी गई है। इन जाली का फ़ायदा यह होता है कि जब आप केचुआ खाद का तैयार करते हैं तो उस समय आपकी केचुआ को और खाद की हवा का काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होता है और जो केचुआ है अच्छा उनको वातावरण मिलता है और काफ़ी अच्छा से वो ग्रोथ करते हैं। इसके अलावा जब आपका खाद तैयार हो जाता है तो इसे सूखने में भी यहाँ से हवा आती है, तो सूखने का जो काम है वो जल्दी से हो जाता है। इस प्रकार के जो बेड होते हैं इसका फ़ायदा यह होता है दोस्तों कि इसे आप कहीं पर भी लगा सकते हैं। घर की छत पर चाहे तो वहाँ पर भी लगा सकते हैं, अपने आंगन में लगा सकते हैं। साथ ही इसे बड़ी आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। जो हम पक्के वाले बनाते हैं वो एक जगह फिक्स हो जाता है, उसे हम बनाने के बाद एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते हैं। काफ़ी कम समय में इसे हम लगा सकते हैं। सीमेंटेड बनाने में ज़्यादा खर्च आता है, तो इस तरह के बेड हम लोग मंगवा सकते हैं। दोस्तों, बर्मिंग बेड को सेटअप करने के लिए पहले आप जिस तरह पर समतल कर लें और एक तरफ चार से पाँच इंच का ढलान रखें, ताकि हम जब भी बर्मिंग बांस इकट्ठा करें तो वो बड़ी आसानी से इकट्ठा हो जाए और पानी बर्मिंग बेड के अंदर भरा न रहे।
बर्मिंग बेड के लगाने के लिए चौदह बाँस की खुट्टा की ज़रूरत पड़ती है। छः पौल बाँस के खुट्टा एक साइड लगेगा और छः पौल बाँस का खुट्टा एक साइड लगेगा और एक एक पौल या बाँस का खुट्टा दोनों साइड लगेगा। दोस्तों, बर्मिंग बेड के लगाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जिस साइड बेड का ढलान है उस साइड लास्ट में अंदर जाली लगी हुई है, ढलान वाली साइड रखनी है ताकि जो भी बर्मिंग बाँस वास है वो बहकर एक साइड आ जाए। इसके बाद इसके अंदर आपको आगे पौल लगाने हैं, पौल या बाँस का खुट्टा लगाना है, उस जगह पर मार्क कर लें या बर्मिंग बेड अंदर खुट्टा को सेट करने वाला जगह पर निशान बना लें। चूने या राख से निशान बना लें। पौल का हाइट एक समान रखनी है, एक सीध एक लाइन में रखनी है। जब ये सारी पौल लग जाए तो एक सेफ्टी टैंक में इस्तेमाल होने वाला प्लास्टिक पाइप लेना है, जो कि पचहत्तर एम एम का होता है। गड्ढे में जो ढलान के तरफ बर्मिंग बास का लिक्विड इकट्ठा करेंगे, वो पाइप से एक तरफ छेद या जाली लगी है, उस पाइप के द्वारा कनेक्ट कर देते हैं। पाइप को थोड़ा मिट्टी के अंदर दबा देना है, जाली से कनेक्ट कर देना है और सारा बर्मिंग बास वेस्टेज इकट्ठा होकर गड्ढे और सारा बर्मिंग बास चला जाता है, जिससे पाइप के सहारे बर्मिंग बास गड्ढे में चला जाए। जो भी पौल या बाँस का खुट्टा लगाया है, उन पौल में जो बर्मिंग बेड के वाल के अंदर घुसा देना है। इस पैनल पौल का महत्व ये है कि ये बेड की जो वाल है उसको एक जैसा रखने के लिए, ताकि ये जो बेड को इधर उधर गोबर डालने के बाद फैले नहीं, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यही इस छत या फर्श पर लगा रहे तो इन पौल को।
बस ये वाल को खड़ा रखने के लिए उपयोग किया जाता है। और जहाँ पर भी ये मिट्टी में आप लगा रहे हैं तो वहाँ पर इसको गाड़ना होता है। फसल अवशेष की परत जैसे सूखी पत्तियाँ, घास, भूसा पाँच से छः इंच की बर्मिंग बेड के नीचे सतह पर फसल के अवशिष्ट हैं वो हम इसके अंदर बिछानी होती है। इसके बाद इसमें नमी बनाने के लिए इसमें पानी का छिड़काव करना है, जो बरसात में भींगा हुआ खरपतवार की तरह गीला 50 परसेंट से 60 परसेंट नमी बनाना होता है। कई किसान भाई भूसे के जगह मिट्टी के परत लगा देते हैं, लेकिन मिट्टी के परत तभी लगाएँ जब एक केचुए देसी नस्ल के हो। यदि आपके पास आसियाना, फोर्टी डाइज, यूडिलेस, यूजनी हो तो फिर आप मिट्टी के परत ना लगाएँ। ये ये जो केचुए हैं, मिट्टी आप परत ना लगाएँ, दस परसेंट ही खाते हैं जो देसी केचुए हैं वो मिट्टी को, और नब्बे परसेंट गोबर और कार्बनिक पदार्थ हैं उन्हें खाते हैं। देसी केचुआ होते हैं वो नब्बे परसेंट मिट्टी खाते हैं और दस परसेंट ही कार्बनिक पदार्थ खाते हैं। ये जो विदेशी केचुए हैं वो दस परसेंट मिट्टी खाते हैं, नब्बे परसेंट गोबर और कार्बनिक पदार्थ खाते हैं। इसके बाद जो लेयर लगानी है वो आपको गोबर का लेयर लगानी है और ठंडे गोबर की लगानी है। गोबर को किस तरीके से ठंडा करें, जब गोबर इकट्ठा करें तो उसे खुला छोड़ें, मतलब फैला दें पूरे गोबर को, ताकि उसकी जो गर्मी है वो निकल जाए, इसके अंदर जो गैस है वो निकल जाए। अगर फिर भी ठंडा नहीं हो रहा है तो या दो बार पानी, अगर फिर भी लगता है कि गोबर गर्म है तो इसके अंदर हाथ डालकर देखना है। हाथ डालकर आपको महसूस हो जाएगा उसके अंदर गर्मी आ रही है या नहीं। यही अगर आ रही है तो फिर उसके ऊपर से एक दो बार का पानी से छिड़काव करें जब तक वो ठंडा नहीं हो जाता है।
जो इसके अंदर गोबर यूज करते हैं, वो कितना पुराना होना चाहिए। तो इसमें दोस्तों ताज़ा गोबर का इस्तेमाल नहीं करना है। कम से कम 20 दिन पुराना गोबर, ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ महीने से दो महीने पुराना गोबर इसमें इस्तेमाल नहीं करना है। साथ ही हमको डेढ़ फीट की गोबर का लेयर लेना है ताकि बर्मिंग बेड के जाली तक ही गोबर के परत लगाना है, ताकि यहाँ से जो हवा है वो पूर्ण तरीके से केचुओं को मिलती रहे। इसको अंदर हमें गोबर के परत लगानी है। परत लगाते हैं तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि जो हमारे बेड हैं वो डेढ़ फीट से लगभग भरा ही हुआ है, तो यानी कि ये जो जालियाँ बनी हुई है यहाँ तक डेढ़ फीट का गोबर आ जाएगा। साथ ही जालियाँ के नीचे रखना है कि पर्याप्त मात्रा में हवा मिलती रहे। केचुओं के अच्छे विकास के लिए हवा खाना और अंधेरा ज़रूरी होता है, वो बहुत ही ज़रूरी है। उचित वातावरण यदि उनको मिलता है तो बहुत अच्छे से वो ग्रोथ करते हैं। इस, इससे बर्मिंग बेड के अंदर तकरीबन 1500 किलो गोबर अलग-अलग मौसम में पानी की मात्रा अलग-अलग डालनी है। यदि गर्मी के दिन है तो आपको एक दिन छोड़कर एक दिन पानी का छिड़काव करना है, क्योंकि वाष्पीकरण के कारण जो पानी होता है वो उड़ जाता है। उसके इसका पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं मिलता है, नमी नहीं मिलता है। यदि ठंडा का मौसम है तो आप सप्ताह में दो बार या एक बार पानी दे सकते हैं और बरसात में भी सप्ताह में एक बार या दो बार पानी दे सकते हैं। लेकिन गर्मी के दिनों में पानी की मात्रा बराबर बनाए रखना है। इसमें तकरीबन जो पानी लगता है बेड आपका पूरा गीला हो जाता है। इसके बाद 15 से 20 लीटर पानी की आवश्यकता होती है और पानी छिड़काव 15 से 20 लीटर करते हैं। और करते वक्त ध्यान में रखना है कि उतना ही पानी का छिड़काव करना है जब तक पाइप के अंदर पानी आने न लगे।
अगर आपको पानी आने लगा है तो आपको छिड़काव करना बंद कर देना है। इससे ज़्यादा आपको पानी इस बेड के अंदर नहीं लगाना है और नमी देखते रहना है। हाथ डालकर नमी देख सकते हैं कितना नमी इसके अंदर है। इसके बाद ही पानी डालना है, यानी कि 40 परसेंट या 50 परसेंट नमी इसके अंदर रखना है ताकि केचुए अच्छे से विकास कर सके। इसके बाद इसके अंदर आपको केचुआ डालना है। केचुआ तीन सबसे बढ़िया प्रजाति का है, सब अच्छे से गोबर को कंपोस्ट में बदलती है। पहला है आसियाना फोर्टिडाइज, दूसरा है यूडिलेस यूजानी, यूडलेस यूजमी और तीसरा है जय गोपाल। पहला है आसियाना फोर्टिडाइज, दूसरा है यूडिलेस यूजमी, तीसरा है जय गोपाल। ये तीन प्रजाति काफ़ी अच्छे से गोबर के खाद बनाने का काम करती है। इसके बाद बर्मिंग बेड में केचुआ डाल देते हैं। केचुओं के मात्रा सत्तर दिनों के अंदर खाद बन जाता है, वो तैयार हो जाता है। दोस्तों, केचुओं के अंदर सभी तरह पूरे बर्मिंग बेड में बिखेरना है या एक समान मात्रा में फैलाना है। केचुओं को अलग-अलग जगह से खाते हुए नीचे के तरफ जाएंगे। यदि हम एक जगह इन केचुओं को डाल देते हैं तो एक ही जगह नीचे की तरफ जाएंगे तो पूरे बेड में एक समान खाद नहीं बन पाएंगे। लगभग एक बेड में 10 से 15, 15 से 20 केजी के बीच में केचुआ डालना है। जितना ज़्यादा केचुआ डालेंगे उतना ज़्यादा खाद बनकर तैयार होगा। जब आप केचुए के पूरी तरह बिखेर देते हैं तो चारे या पुआल से सब तरफ से कवर कर ले या ढक लें, क्योंकि केचुए के अंदर अच्छे विकास के लिए अंधेरा बहुत ही ज़रूरी होता है। या जूट के लिए जूट का बोरी का इस्तेमाल कर ढक सकते हैं। खुला रह जाएगा तो जैसे ही धूप से वो केचुआ नीचे ही काम करेगा, धूप उनको लगेगा तो ऊपर नहीं आएंगे। उस हिस्से में दो तरह की खाद अच्छी से नहीं बन पाएगा। इसलिए पूरे तरीके से एक समान बोरी से ढक देना चाहिए। इसके बाद इनके ऊपर पानी का सब तरफ से इनको गीला करना है। दोस्तों, हम वर्मी कंपोस्ट को तैयार कर लेंगे, लेकिन केचुओं को अलग कैसे करें, ये एक दिन का प्रक्रिया नहीं है। धीरे धीरे जैसे जैसे खाद बन जाता है वैसे वैसे आपको इसको निकालना है होता है। इसके लिए सबसे पहले आपको जिस बेड में पचहत्तर परसेंट खाद बन चुका होता है तो हमने यहाँ पर पानी का छिड़काव करना बंद कर देते हैं ताकि ये सूख जाए और खाद बनने के बाद इस तरीका का ये भुरभुरा खाद आपको दिखाई देगा, जैसे चाय की पत्ती की तरह ये खाद बन जाएगा। तो फिर हम इसे इसमें केचुआ नहीं आने देना है, केचुए के अलग से निकालना है। इसके लिए तरीका यह है कि खाद को अनुगुली से, अंगुली से हल की तरह गुड़ाई जैसा कर देना है, ताकि जो केचुआ है वो लाइट या धूप पड़ेगा तो अंदर तरफ चला जाएगा। ऐसा अंगुली से जुताई करके एक दो दिन पहले छोड़ देना है। फिर इसे ढेर ढेरी बनाना है, तीन चार ढेरी बना सकते हैं, इसमें केचुआ नहीं आएगा। जो केचुआ है वो नमी के अंदर चले गए हैं। छोटी छोटी ढेरी बना लें। इन ढेरी को एक दिन तक छोड़ना है, फिर दूसरे दिन इन ढेरी को बोरी में भर लेना है। लास्ट में जो खाद रहेगा खाली कर दें। जो केचुआ होंगे वो एक साइड में आ जाएँगे, जिस तरफ नमी होगी उसी तरफ केचुआ आ जाएगा। जो बच्चे हैं उन्हें जाली वाला छन्नी से छान सकते हैं। एक और तरीका है कंपोस्ट से केचुओं को अलग करने के लिए 20 लीटर पानी लेना है, दो केजी सरसों का खल लेना है, उसको अच्छे से घोल बनानी है। फिर उस तरीके का जूट का बोरा उस भिगो देना है उसके अंदर, और उस खल में पूरी रात भिगोने के बाद केचुए वाला बेड पर ढक देना है, कवर कर देना है, जिससे पूरी रात में वो केचुआ है वो इस टाट के अंदर या बोरी के अंदर आ जाएगा। सुबह सूर्योदय होने से पहले ले उठकर केचुए का बोरी में जो सब भर गया है वो सही जगह पर उसको उठाकर फिर दोबारा दूसरी बेड में डाल दें। अपने खेतों में इस्तेमाल करने योग्य तो सही है, पर अगर बेचना है तो जाली से छानना होगा, फिर बोरी में पैक करना होगा। बर्मिंग बाष्प या पानी के बारे में इस बर्मिंग बाष्प का महत्व है और काफ़ी ज़्यादा है। ये पैदावार बढ़ाने में कारगर है क्योंकि इसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास मुख्य जो तत्व हैं घुलनशील अवस्था में हैं, यानी कि आप सीधा इसका स्प्रे कर सकते हैं। Hormone, vitamin, enzyme, amino acid, कई सूक्ष्म तत्व बर्मिंग वाष्प में पाए जाते हैं, जो कि फसल के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी हैं या फसल, फूल, सब्जियों के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होते हैं। इसके उपयोग के तरीके के बारे में बात करें तो एक लीटर बर्मिंग बाष्प में पंद्रह लीटर पानी मिलाकर आप फसल पर स्प्रे कर सकते हैं, जो कि नाइट्रोजन की पूर्ति करता है। इससे पौधे का विकास काफ़ी अच्छे से होता है। साथ ही यह जैविक कीट नियंत्रण का भी काम करता है, जिसे आप अपने फसल पर लगाने वाले कीटों का, लगने वाले कीटों का नियंत्रण कर सकते हैं। ध्यान ये रखना है कि बिल्कुल छोटे पौधे पर इसका इस्तेमाल नहीं करना है, बाकी सभी पौधे पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप केचुआ खाद जो है साठ से सत्तर दिनों के अंदर बर्मिंग बेड के द्वारा तैयार कर सकते हैं। और इसका जो फ़ायदा है दोस्तों कि एक बेड में के अंदर से 600 से 700 केजी, 600 से 700 केजी आप बर्मिंग कंपोस्ट 600 से 700 केजी खाद प्राप्त कर सकते हैं कंपोस्ट के रूप में। दोस्तों, अगर आपको ख़रीदना है तो जो कि तीन से चार हज़ार रुपया इसकी कीमत है और आप चाहें तो इसको ले सकते हैं।
और इस बेड से तीन से चार बार हम खाद साल भर में बना सकते हैं। इस बेड का कीमत तीन से चार हज़ार रुपया है। साल में दस से बारह हज़ार रुपया आप कमा सकते हैं। बर्मिंग बेड खरीदने के लिए रिक्वायर्ड कॉन्टैक्ट नंबर है पचहत्तर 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 एक एक अठारह जीरो चार इक्यावन ग्यारह। दूसरा नंबर है छियानवे अट्ठाईस पचपन जीरो जीरो तैंतीस। डब्लू इसका एक साइट है W W dot verming beds dot com V K verming best bed dot com. इसके माध्यम से भी आप खरीद सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.